हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपका स्वागत है आपके अपने चैनल navjeevan classes के अंदर। तो दोस्तों, आज हमारा जो टॉपिक है वो बहुत ज़्यादा मज़ेदार होने वाला है। वो है कि शरीर से निकलने वाली आवाज़ें, जिसे हमें हिंदी में तो पता है क्या कहते हैं, पर हमें अंग्रेजी में क्या कहते हैं उन चीज़ों को हमें नहीं पता। तो वही मैं आपके साथ डिस्कस करने आया हूँ कि जो शरीर से कुछ आवाज़ें निकलती है, जैसे कि हम डकार लेते हैं, उबासी लेते हैं, उसे हम हिंदी में तो पता है हमें, पर इंग्लिश में हमें क्या कहते हैं उसे हमें नहीं पता। तो वही आपके साथ मैं आज डिस्कस करूँगा। तो स्टार्ट करते हैं आज की हमारी ये मज़ेदार क्लास, छींक आना। तो दोस्तों, छींक आने को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? स्नीज। ठीक है दोस्तों, छींक आने को इंग्लिश में कहते हैं स्नीज। उसके बाद में उबासी। ठीक है, उबासी को बोलते हैं हम यॉन, कि वो उबासी ले रहा है, इज यॉनिंग। ठीक है, यॉन। खराटे लेना। ठीक है, आपने काफ़ी लोगों को रात को या फिर कहीं सोते हुए देखा है, खराटे ले रहा है ज़ोर ज़ोर से, तो उसको हम इंग्लिश में क्या कहते हैं? स्नोर। ठीक है दोस्तों, <clears throat> इसके बाद में हम आगे बढ़ते हैं। अगला वर्ड हमारा है फूंक मारना। फूंक मारना मतलब ब्लो। अब कहते हैं सर फूंक मारना कोई आवाज़ तो नहीं है, फूंक मारना मुंह से तो निकल रही है, तो वो क्या है, उसको इंग्लिश में हम कहते हैं ब्लो। खांसना। ठीक है, खांसने को हम क्या बोलते हैं? कफ, या वो खांसी कर रहा है, कफिंग। हिचकी आना, ये भी हमारे शरीर से ही निकलती है। हिचकी आना को क्या बोलते हैं? हिकअप्स। हिकअप्स। ठीक है, कहराना, कहराना को बोलते हैं हम ग्रोन। ग्रोन। अब ये कहराना ग्रोन मतलब हम कोई अचानक से कोई डरावनी चीज़ देख लेते हैं, सांप देख लेते हैं, तो हम क्या बोलते हैं, चिल्लाते हैं, तो उस, उसको बोलते हैं ग्रोन, कोहराना। ठीक है, चुटकी बजाना, जैसे हम चुटकी बजाते हैं तो बोलते हैं snap the fingers, snap the fingers. तो उसके बाद में हम <clears throat> नौवा हमारा है अंगुलियां चटकाना। ठीक है, जैसे हम कटके निकालते हैं तो उसको बोलते हैं cracking the knuckles, cracking the knuckles, अंगुलियां चटकाना, कटके निकालना। ठीक है, दांत किटकिटाना, जैसे हम सर्दी लगती है तो हमारे दांत आपस में टच करते हैं, बजते हैं, तो वो जो आवाज़ आती है उसको क्या बोलते हैं? ग्राइंड ग्राइंड दी टीथ, ठीक है, दांत किटकिटाना मतलब ग्राइंड दी टीथ। डकार मारना, उसे हम दो चीज़ कह सकते हैं, एक तो बर्प या फिर एक ब्लैक। ठीक है दोस्तों, ये थे कुछ ऐसे शरीर से निकलने वाली आवाज़ जिसे हमें हिंदी में तो काफ़ी लोगों को पता है, पर इंग्लिश में क्या कहते हैं, इंग्लिश में ये सब कहते हैं। आज मैंने आपके साथ डिस्कस किया है। ठीक है, और आपको कमेंट बॉक्स में इस चीज़ के बारे में आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि इस पर्टिकुलर चीज़ को इंग्लिश में क्या कहते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये कमेंट बॉक्स में मैं वेट करूँगा, काफ़ी लोगों का आंसर मेरे को मिलना चाहिए इस चीज़ को इंग्लिश में क्या कहते हैं। ठीक है दोस्तों, तो आज की क्लास आपको कैसी लगी, हमारा ये जो नया टॉपिक है वो आपको कैसा लगा, और अच्छा लगा तो वीडियो को शेयर, लाइक और कमेंट ज़रूर करना। कमेंट तो ज़रूर ही करना है इस चीज़ के बारे में। और तब तक के लिए धन्यवाद।